लाइफ में हमें अपने आपको जितने महलू देने चाहिए उतनी हम देती नहीं जिस चीज को हम पाना चाहते जो हमें चाहिए होता है वो हम डिजब नहीं करते ऐसा हमें हमेशा लगता रहता है लाइव आपको बहुत सारे chances देती है और जब भी आपको मिल सकें तो आपको जो आपको चाहिए वो पा लेना चाहिए टाइम निकल जाने से पहले आपको एक करना चाहिए इसे एक beautiful message के साथ आज की movie आती है आज मैं आपको baby woman candy या 1998 की Korean drama movie explain करने वाला हूँ इसके I am rating 7.7 है और यह आदमी की suicide की story है इस story को बहुत ही heartbreaking और बहुत ही सही तरीके से construct किया गया है तो चलिए शुरू करते है movie का first time period आता है और यह 1999 है इस movie में बहुत सारे time period दिखाय गया है और यह backstory की तरह अलग अलग पीछले time period आते रहते है इस movie में बहुत सारे time period दिखाय गया है और previous time period इसमें आते रहते है यह job time period हमें दिखाय गया है यह present का time period है इसमें हमें एक train tunnel से जाती हुई दिखती है ये एक डार्क टनर है और इसके दूसरे बाजो में एक लाइट भी है ये एक इंसाइट हमें तेते हुए एक आदमी हमें इस ब्रीज के नीचे बड़ा हुआ दिखता है यही हमारा मेन क्यारेक्टर है इसका नाम हम जॉन रखेंगे जॉन आकाश की तरफ देख रहा है और इसके आखों में आसु है यह रिवर के पास होता है और बहुत सारे लोग वहाँ पार्टी कर रहे होते है डीजी वगराद चला रहे होते है और डांस कर रहे होते है उनके पास हो जाता है और डांस करने लग जाता है इन में से जो कोज आदमी होते हैं अब इसे पैचान लेते हैं उसे नेम से वो पैचानते हैं ये जो John है ये इनके ही इस स्कूल का friend था इनके आज reunion है इसमें John आया है ये एक बड़ा आदमी बन चुका है इसलिए इसका congratulations हो करते हैं उसके life के बारे में ये पूछना चाहते हैं इनके friend circle का जो एक लीडर होता है वो John को बेटा कर कहता है कि मैं तुमसे बहुत पहले ही contact करना चाहता था पर तुम्हारा contact रही मुझे मिलनी पाया John बेटता है उसे वो drink देते है और बार बार ये जो group leader है ये एक ही बात कहरा रहाता है कि मुझे तुम्हें contact करना था पर मैं कर नहीं पाया मैंने बहुत पहले ही तुम्हें contact करना चाहिए था ये सब वो बोल रहाता है तो John को बुस्ता आ जाता है John कहता है कि पस हुआ ठीक है तुमने मुझे contact नहीं किया इससे कुछ ज़्यादा फरक नहीं पड़ता सब फ्रेंड्स फिर उसे cheer up करने के लिए डांस के लिए लेकर जाते है John कैरी होके पर गाना गाना चाता है इस गाने के बोल होते है कि क्यों मुझे तुम छोड़कर चली गई दर्थ बरा एक गाना गाता है और बहुत ही चिलना ने लग जाता है रोने लग जाता है उससे फिर वो माइक ले ले लेते है इसे शान्त होने के लिए वो बोल रहे होते है पर यह सुनता नहीं जिस river के side में होते एक चोटी स river होते है इसमें यो चलने लग जाता है जो गाना वो गा रहा था वो अभी भी गा रहा है जिस bridge से train आ रही थी उसी bridge पर ये चड़ जाता है सब friends इसके लिए worried हो जाते है जो group leader होता है उसके पीछे बागता है उसे हो नीचे निकलने के लिए बो बहुत सारे लोग यहां आते है डिसाइड करने के लिए पर कोई भी करता नहीं और एक train आती है ग्लूपडेर उसे बोलता है कि नीचे आ जाओ पर यह train रुकती नहीं और इस बार जॉन के track पर होती है अब हमें next time period तीन दिन पहले का दिखाय गया है जॉन ने suicide करने के पहल अच्छा विउ है जो बोट वाले लोग होते है इस विउ को दिखाने के लिए उनसे थोड़े से पैसे लेते है जो गहती है कि इतने भी जादा वो पैसे नहीं लेते जॉन कहता है कि मर मिट जाने इतना ब्यूटिफुल यह स्पॉट है यह चाय पिता है पर इसके पास पैस यह आदमी जब अपनी बिल्ली में जाता है तो जॉन वहाँ आ जाता है उस पर वो गन चलाने वाला होता है पर यह आदमी जुख जाता है उसे एक गोली नहीं लगती जॉन डर कर वहाँ से भाग जाता है जॉन ने इलीगल अपनी कार पार्क की होती है इस वाज़े से उसे वाइफ से उसका डिवास हो चुका है उसकी वाइफ उसे पुछती है कि तुम यहाँ क्यों आये हो यह एक्चुल में उसकी लड़की से मिलने आये हुआ होता है पर इसकी वाइफ अब उसे मिलने नहीं देने वाली तोटा कुट्टे का वैच्चा इन्होंने पाला हुआ होता है तो यह कहता है कि मैं इससे मिलने आया हूँ इस कुट्टे को उससे लाता है उसके वाइफ उसे पुछती है कि क्यों पर इसके पास कुछ भी जवाब नहीं होता तो उसके wife अब दर्वाजा पन कर लेती है रात में बारी शोरी होती है और John अपने घर आ जाता है यह एक जोपड़ी में अब रहे रहा होता है उसका पीछा एक आदमी कर रहा होता है अब इसे उसने ढूंड लेया है और John की पीछे उसके घर में आ जाता है वो कहता है कि तुम्हें ढूंड़ना बहुत ही difficult था John फिर अपनी गन निकालता है वो कहता है किसने बेजाए तुम्हें यह आदमी कुछ भी बोलने रहा होता फिर वो कहता है यह जो गन मैंने बाई की है मैं अपने आपको मारने वाला था पर मैंने सोचा कि मैं मरने वाला हूँ तो किसी और को भी मेरे साथ लेकर जाओ मैं एक यह आदमी को लेकर जाने वाला था पर मैं अब confused हो चुका हूँ मैं किसको मारू यह मुझे समझ वे ने आ रहा stock broker को जिसने मैंने सारे पैसे ले लिये मेरा फ्रेंड जो मेरे विजनेस के पैसे लेकर भाग गया लोन वाले जो हमें समझे तंग करते रहते थे या मेरी वाइफ और लड़की और तुम यहाँ अब आये हो तुमारा आज का दिन कुछ अच्छा नहीं है उससे पुछता है कि तुम यहाँ क्यों आये हो वो कहता है क्या तुम सुन्ची को जानते हो जोन पहले समझ नहीं पाता और वो कहता है कि तुम दोनों कपल्स थे यह जो आदमी होता है कि सुन्ची का हस्बन होता है सुन्ची और जॉन का बहुत सालों पहले प्यार था सुन्ची अब बेर पर है और वो मरने वाली है इसी वज़े से उसे अब जॉन को फिर से वापस देखना है सुन्ची के लास्ट विश है इसलिए उसका हस्बंड जॉन को लेने आया हुआ होता है जॉन्ची को देखने के लिए मान जाता है सुन्ची का हस्बंड उसे कुछ कपड़े देता है जब वो हास्पिटल पहुचते है तो सुन्ची के हस्बंड को पता चलता है कि सुन्ची कोमा में चली गई है वो अब किसी से भी बात नहीं कर सकती जॉन्ची के लिए पेपर्मिंट केंडी लाई हुए होती है वो फिर अंदर जाता है वो फिर भी उससे बात करना चाता है वो कहजा है यह हमें मिले बहुत साल हो चुके है मैंने तुम्हारे लिए पेपर्मिंट केंडी लाई है कैया तुम्हें याद है, जब मैं आर्मे में था, तो तुम मुझे ये भेजा करती थी। मैं इसे हमेशा समाल कर रखता था, ये वही पेबर्मिन केंडी है। ये वहाँ आर्मे में अलाउड नहीं था, इसी वज़े से मैं ट्रवल में भी आ गया था, पर फिर भी मैंने इसे जतन करकर रखा है, जॉन फिर रोने लग जाता है, और वहाँ से चला जाता है, सुन्ची कौमा में थी, पर फिर भी ये सब सुन रही थी, उसके आख में आसु आजाते है, जब जॉन नीचे आता है, तो सुन्ची का हस्बंड उसे कैमेर देता है, वो कहता है, सुन्ची ने ये तुम्हारे लिए लाया था, ये वो तुम्हें ही देना चाहती थी, जॉन फिर इस कैमेरे को सेल कर देता है, रात में हमें जॉन रेन के साइड में दिखता भी फोन होता है, वो किसी का पता करना जाता है, इसे के बारे में जानकरी निकालना चाता है, वो फिर अपने फरनीजर शॉप पर आता है, वो आकर उसके आसिस्टंट भी होती है, उसे वो चाय देती है, अपने फ्रेंड के साथ वो लांच करने के लिए जाने वाला होता है, तो इस फिर से उसे डिरेक्टू को कॉल आता है, डिरेक्टू ने उसकी वाइफ का पता निकाल लिया होता है, उसकी वाइफ पर ही नजर रखना चाहता है, उसकी वाइफ जा होती है, वहाँ आ जाता है और उसका पीछा करता है, इसकी वाइफ जो है, इसका चक्कर चल रहा है इसके wife का नाम हम कीमे रखेंगे जॉन की wife फिर एक आत्मी के साथ उसके घर चली जाती है जॉन दर्वाजा खटगटाकर अंदर आ जाता है ये सब रह जाते है और इस आत्मी को वह पकड लेता है जब ये सब बाहर आते हैं तो इस आत्मी को बहुत मारता है अपने wife से वो बात करता है उससे पूछता है कि अब तुम कैसे घर जाने वाली हो वो taxi रहने वाली होती है उससे भी पूछती है कि तुम कब घर आने वाली हो वो कहता है कि मैं आज लेट हो जाऊंगा रात में में घर आऊंगा फिर हमें पता चलता है कि जॉन जब अपने वाइफ का पीछा कर रहा था उसने अपने असिस्टन को अपने साथ ही लाया था जॉन का अपने असिस्टन के साथ चक्कल चर रहा है और यह दोनों इंटिमेट हो चुके हैं यह हमें दिखता है जॉन के assistant और वो दोनों खाना खाने के लिए एक restaurant में आते है यहाँ इस restaurant में एक बच्चा होता है जिसका ball उसके पास आचाता है जॉन और एक बच्चा एक दूसरे के साथ खेलने लग जाते है फिर इस बच्चे का parent आता है जॉन इस बच्चे के parent को पहचान लेता है जॉन उससे पूछता है कि अब तुम क्या कर रहे हो कैसा चल रहा है यह जो parent है इसका नाम हम JC रखेंगे और इसे आप याद रखना है जब JC और जॉन दोनों toilet में होते हैं तो जॉन फिर उससे कहता है Life is beautiful जेसी को समझ में नहीं आता तो फिर से दो रहाता है Life is beautiful यह quote भी आप याद रखना और यह फिर से movie में हमें दिख़ेगा नेक्स दिन जब आता है तो जॉन के जो सब कलिक है इन सब को lunch के लिए उन्होंने invite किया होता है यहाँ पे जॉन की assistant भी होती है जाता था इसी वज़े से वो एक कर रहा था जब यह lunch के लिए बैठते है तो उसकी wife prayer करने लग जाती है यह prayer करते वक्ग वो रोने लग जाती है वो अब John के साथ नहीं रह सकती इसलिए वो हमें घर से बाहर निकल जो ही दिखती है यह time period खतम हो जाता है और next time period हमें दिखाया गया है यह अब 1987 का time है किम जो है वो pregnant है यह हमें दोनों उनके घर में दिखाया गया है और किम वहाँ बैठी होई होती है और John lunch कर रहा होता है किम अपने हेल के बारे में उसे बोल रही होती है वो hospital जाने वाली है यह भी उसे कहती है John जो होता है यहाँ absent हमें दिखता है वो paper में ही देख रहा होता है उसे किम से बात करने में उतना interest नहीं होता previous time period में wonder कर रहा था कि इनकी relationship तूटने में कोई जिम्यदार हो सकता है जब इस time period में हम देखते है कि John absent minded था तब यह जीद से clear हो जाती है Nixon में हमें दिखता है कि John एक आदमी को पकड़ने के लिए आया हो होता है यह JC ही है वो JC को लेता है और police station लेकर आता है John अब इस time period में business man नहीं है तो यह police है John अब JC की पुछताज करने के लिए start करतेता है वो उसे बहुत मारता है जैसी का साथी जो होता है उसकी position उन्हें पता करने होती है जैसी कुछ यह बोलनी रहा होता उसे पानी में डूबाते है उसे बहुत ज़्यादा torture करते है और फिर यह उसका पता देही दिता है जब रात होती है तो जोन अपने friends के साथ एक club में आता है वहाँ गाना खाता है enjoy करता है वहाँ एक लटकी ने उन्हें join किया होता है यह जो लटकी होती है यह अंडरेज होती है जोन फिर उसे धमकाता है अगर तुम फिर से इस बार में मुझे दीखी तुम्हें तुम्हें जाने नहीं दूँगा यह डर कर वहाँ से भाग जाती है जोन फिर फिर से हमें police station में जैसी के पास आता है जोन जैसी को कहता है कि अगर तुमने पहले ही पता दी दिया होता इतनी तकलिफ तुम नहीं सेते जैसी रो रहा होता है जान उसे पुछता है तुमने अपने डायरे में लिखा है life is beautiful क्या तुम सच में मानते हो कि life beautiful है इसके पहरे time period में हमें पता है कि अब जान मान चोगा है कि life beautiful है पर इसकी खुद की नहीं यह जैसी की life है जो beautiful है जैसी ने अपने फ्रेंड का पता दिया था जैस गाव में वो रह रहा है वहाँ से ही सुनची है इस गाव में वो आ जाते और जिस आदमी को उने पकड़ना है उसे पकड़ने के लिए कार में वो रूखते है अब रात हो जाती है तब जॉन की फ्रेंड से कहते है कल रात भी तुम नहीं सोय थे अब जाओ और जाओ और जाओ और जाओ कर आओ जॉन फिर निकलता है एक घर के पास वाता है यहाँ एक लेट की दारू बिती हुई घर के बाहर बैठी हुई होती है उसे पुझता है किया मैं तों जाओन कर सकता हूँ यह उसे फिर इन्वाइट कर लेती है वो उसे पुझते है कि तुम यहाँ क्यू आया हो वो कहता है किसी को ढूँने के लिए आया हूँ वो फिर और भी इंटरेस्टेट होती है चौन कहता है कि मेरी जो फर्स लव थी वो यहां रहती थी मैं उसे ढूणने के लिए यहां आया हूँ इस बड़े से शेहर में कहा रह रही है यह आप मुझे नहीं पता पर यह जो पारिश है यह वो भी देख रही है और मैं भी देख रहा हूँ एक ही आकाश के नीचे हम है लेकि शेहर में हमें इसका प्रेजन्स मुझे यहां मैसुस हो रहा है और इसमें ही मैं खुश हूँ यह लड़की फिर एमोशनल हो जाती है वो कही थी कि आज रात के लिए तुम प्रिटेंड करो कि मैं ही वो लड़की हूँ जिससे तुम ढूंड रहे हो यह दोनों फिर इ मुझे exactly पता है कि तुम अब कैसा महसूस कर रहे हो। इसका भी heartbreak हो चुका होता है। जब सुभा होती है तो जॉन अपने friends के car के पास आता है। जिस आदमी को ढूंड रहे थे ये जॉन के पीछे ही चल रहा होता है। इसको अब वो पकड लेते हैं। जॉन को फिर से उस लड़की को मिलना होता है। इन्होंने decide क्या होता है, breakfast के लिए वो फिर से मिलेंगे। पर अब उन्होंने जिस आदमी को ने ढूंड ना था, उसे ढूंड लिया है। जॉन उसके पास जानी पाता। यह लड़की रिवर के पास उसका वेटी कर रही है, यह हम देखते हैं। यही टाइम पिरेड खतम हो जाता है। और फिर से पास्ट में, 1984 में हम आ जाते हैं। यहां में किम और जॉन दीखते हैं। जिस गली में रहता है, वही किम भी रहती है। किम को साइकल चलान नहीं आता, उसे पूछ रही हुथी क्या तुम मुझे सिखाओगे। जॉन केता है कि मुझे काम पर जाना है। इससे पहले वह किम के रिस्टॉरन में आता है। उसे किम खाना किलाती है। और एक आदमी वहाँ खाना खाने के लिए आता है। टॉर्चर करने के लिए बोल रहे होते है। आतमी के पास हो जाता है। उससे कहता है कि प्लीज जो भी इंफर्मेशन तुम्हारे पास है, वह मझे दे दो , उससे हग करता है। पर यहादमी मानता नहीं तो से बहुत वह तॉर्चर करता है। पर ये आदमी वही पॉटी कर देता है जॉन के हाथ अफ़ खराब हो चुके है जॉन वहाँ से बात्रों में जाता है और उसका फ्रेंड उसे आकर बोलता है कि तुम्हारी गर्ल्फेंड तुम्हें देखने के लिए आई है ये जो लड़की है ये कीम नहीं होती तो ये सुन्ची है जॉन फिर सुन्ची को रेस्टोरन में लेकर आता है जॉन सुन्ची को पूछता है कि तुमने मुझे कैसे डोणना वो कहती है कि मेरे पास तुम्हारी एड्रेस बुक थी तुम्हारे पैरेंस पहले यहां रहा करते थे सुन्ची उससे पुझती है कि तुम पुलिस कैसे बन गए तुम जब आर्मे में थे तब तुम्हें मिलने के लिए मैं आई थी पर उन्होंने मुझे तुम्हें मिलने नहीं दिया था तो यह पता भी नहीं होगा, कि मैं तुम मिलने के लिए आई थी जॉन अभी भी उससे कोजी भी बात नहीं कर रहा हो था सुनची फिर उससे कहती है, कि तुमारे चो फिंगर्स है यह बहुत ही अलग है, यह बहुत ही अगली है पर वे मुझे स्वीट लगते, तुम बहुत ही अच्छे आदमी हो जॉन के हाथ हमें अभी-अभी गंदे हो गए है, यह दिखाए गया था As a character, उसके हाथ अब गंदे हो चुके है वो जैसा था, ऐसा अब वो नहीं रहा, ऐसा उसे लगता है वो अपने हाथ देखता है, और कहता है कि सही हो, तुम सही बात कर रही हो कीम जब उन दोनों को ड्रिंग देने के लिए आथी है, तब कीम को हाथ लगाने लगता है वो सुन्ची को बता रहा होता है, कि अब वो कीम के साथ है सुन्ची फिर uncomfortable हो जाती है उसे camera देती है वो कहती है कि तुम्हें हमेशा से photograph और बनना था मैंने बहुत सारे पैसे इकटा करकर तुम्हारे लिए buy किया है वो कहता है जॉन कहता है कि मुझे अब इसकी जरूत नहीं है ये कहकर फिर उसे station में छोड़ने के लिए वो आ जाता है जो camera सुन्ची ने उसके लिए लाया था उसे वो वापस कर देता है जब रात होती है तो John cycle channel लग जाता है वो circle में घुम रहा होता है अपने आपको punish कर रहा होता है उसके जो सब friend होते है वो किम के restaurant में बहुत सारी दारू पीर होते है जोन फिर अंदर आता है और सब को control करना चाता है जैसे आर्मी में strictly order follow करते थे उसी तरह से उनको order देना चाता है उन सब को मानने लग जाता है जिस तरह से उसकी life अब mess हो चुकी है इसे वो फिर से track में ले जाना चाता है और वो एक करने पारा किम जोन को उसके bedroom में लेकर आती है यह दोलों intimate होने वाले होते है जोन डिस्टब होता है तो उसे कहती कि तुम्हे प्रेयर करना चाहिए किम फिर उसके लिए प्रेयर करती है और उसे भी प्रेयर कैसी करनी ही सिखाती है इस सिन में हमें बता चलता है कि जोन ने उससे क्यों शादी की होगी उसके जो life है यह सही से नहीं जा रही किम उसके लिए एक ray of hope है इसी वज़े से उसने उससे शादी की थी यह time period यहीं खतम हो जाता है फिर से past में 1980 हमें दिखाया कया है जोन अब जो है वो army में है और सुन्ची उससे मिलने के लिए आई हुई है वहाँ के जो officers होते है उससे कहते है कि तुम्हें allowed नहीं है यह war zone है तुम किसी से भी मिलनी सकती एक alert जा रही हो जाता है और सब गाड़ी में बैट कर एक जगा पर सब military जा रही होती है सुन्ची बाहर होती है और जोन उससे देखता है अंदर बैट कर उसे wave अगरा नहीं करता वो सिर्फ surprise हो जाता है सुन्ची उससे दूर जा रही है यह में दिखता है वो सिटी में होते भागते भागते वो ट्रेन स्टेशन पर आ जाते है जोन उसके फ्रेंड की साथ होता है अपने फ्रेंड को कहता है कि अप में चलने सकता उसके जूते में कुछ पानी है इसी वज़े से वो चलनी पा रहा उसका फ्रेंड उसे कहता है कि ऐसा क्या है मैं तुम्हें हेल्प करता हूँ उस पानी को निकालने के लिए जब उसका फ्रेंड शूज निकालता है यह जॉन का बलर्ड होता है जॉन को गोली लड़की होती है उसका friend फिर help लेने के लिए चला जाता है वह एक लड़की आती है जोन उस पर gun रखता है वो लड़की कहती है कि मैं इस जगा पर first चुकी हूँ मैं यहाँ से जाने वाली थी तभी यहाँ lockdown हो चुका है और यह जंग छट चुकी है जोन उसे जाने के लिए बोलता है तभी उसके friends वगेरा सब आ जाते है वो हवा में fire करता है और उस लड़की को भाग जाने के लिए केता है वो दो-चार round fire करता है पर उसे चोट लग गई थी इसी वज़े से सही से short fire नहीं हो पाते और उस लड़की को उसने मार दिया है यह उसे realize होता है उसके पास जाता है इसने उसे मार दिया है इसलिए वो रोने लग जाता है इसे इस लड़की में सुंची दिखाई दिती है अपने प्यार को ही उसने मार दिया है यह वो realize करता है यह बहुत ही रोने लग जाता है यह सीन यही खतम हो जाता है और हम फिर से टाइम पिरेट में जब मारते है और 1979 में आ जाते हैं John अब कॉलिज में है और दोस्तों के साथ पिखने में आये हुआ है मूवी के फर्स में जिन दोस्तों के साथ हमें मुझे पसंद है. John उसे पूछता है, क्या तुम्हें फूल अच्छे लगते हैं? मुझे फूल अच्छे लगते हैं. John उसे कहता है, तुम्हें फोटोग्राफर बनना है, यह जो नेचर की ब्यूटी है, यह मुझे capture करनी है, सुन्ची इस पर हस्ती है और फिर उसे peppermint candy देती है जॉन उसे पूछता है, क्या तुम्हें ये पसन है वो कहती है, कि मैं इसकी factory में काम करती हूँ, मैं try करती हूँ कि मैं इसे पसन कर पाऊ जॉन फिर इस spot को देख रहा होता है वो सुन्ची से कहता है, कि मुझे लग रहा है कि मैं यहां already आ चुका हूँ ये जो सब है, ये मैंने पहले देखा है ये सा मुझे मैसूस हो रहा है सुन्ची उसे कहती है, कि ये तुम्हारा dream होगा जॉन पोचता है, क्या है ये सच मुच में dream हो सकता है यह जो सबफ्रेंड्स है फिर ग्रूप में बैठते है जॉन जो गाना गा रहा था यह तुम कैसे चली गई मुझे छोड़ कर कैसे चली गई गाने की लेरिक्स थे यह गाना यह सबफ्रेंड्स मिलकर अब गा रहे है पर एक फैपी टोन में गा रहे है जॉन फिर उठ जाता है और यहाँ चलने लग जाता है वो ब्रीज के नीचे फुलों के बास बेटता है उपर देखता है और वहाँ रोने लग जाता है यहाँ कुछ बहुत बुरा होने वाला है यह realization उसे होती है यहाँ हम सोचे तो यह moment जॉन के लिए perfect था यहाँ उसे जो भी सब चाहिए था वो एक कर सकता था इसके लिए वो hope भूलता यहाँ उसे पता था यह सब छोड़ कर उसे आर्मी में जाना पड़ेगा इसलिए यहाँ वो रो रहा है इसका जो future है वो uncertain है जो भी उसे चाहिए वो पातो सकता है पर उसे इसकी possibility बहुत ही कम लग रही है यह सब सोचकर उसके death imagine करता है और यहाँ वो रो रहा है अगर हम फिर से इस movie के जो scenes थे इन्हें एक linear तरीके से फिर से analyze करें तो हैं बहुत सारी चीज़े पता चल सकती है movie का last scene जो था उसमें वो जैसा था वैसे हमें दिखाये गया है उसका एक pure form हमें यहां दिखता है पर वो वैसा हो नहीं पाता इससे पहले जो scene है जहाँ सुन्ची उसे मिलने के लिए आती है उसमें उसे मार रहा है उसका जो प्यार था उसे उसने मार डाला है ऐसा उसे दिखता है इसे और एक पहले सीन में जब वो आपकीम से मिल चुका है किम के रेस्टोरान में वो खाना अगरा खाता है इस सीन में जब हुसे सुनची मिलने आती है तब वो उसे भी ठुकरा देता है उसके पास्ट के साथ उसके जो सब 20 थे उसने उसे मार दिया है और एक इसके पहले सीन में जब कीम इसके बच्चे के साथ ब्रेंगन थी तब इसने अपने फैमिली को ये मार दिया है वो कीम के साथ इतना जूडनी पाता जो उसे अटेंशन अपने फैमिली को देना चाहिए वो नहीं देता इसी वज़े से इसकी फैमिली बरबाद हो चुगी है जब वो पुलीस में था और सुंचे के गाव में फिर से वो अपस आया था तब उसे फिर से एक जांस मिला था जो लड़की थी उसके साथ वो रह सकता था वो लड़की भी जॉन को पसंद कर दी थी वो दोनों उस दिन मिल सकते थे पर उसने फिर से उसका जो चांस था कि वो फिर से पैर में पढ़ सकता है इसी को उसने मार डाला जब मूवी के फर्स सीन आये थे जब वो गन बाई करता है तो वो सब को मार डाना चाहता था तो स्ट्रॉक बुकर को बैंक वालो को उसका जो फ्रेंड था उसको उसके वाइफ को बची को सब लोग को मार देने वाला था और आखिर में उसने अपने आप को ही मार दिया अगर हम फेर से देखे तो जॉन के पास हमेशा उप्शन था जो बाना जाता था वो हमेशा उसके सामने था पर वो कभी भी उससे रिकगनाज नहीं कर पाया जो वो कॉलेज में था तो उससे फोटोग्राफी करनी थी पर उससे करने के लिए वो करिश नहीं जूतावाया उसके ऑल्टरनेट में वो आर्मी में चला गया जब वो आर्मी में था तो सुन्ची उसे मिलने आई थी पर उसने सुन्ची को देखा है और उससे वो कॉंटेक करे ऐसा उसे नहीं लगा जब उसने उस लड़की को मारा तो उसे लगा कि वो बहुत ही बुरा आदमी बन चुका है और वो सुन्ची को डिजर्व नहीं करता वो उस पल में सुन्ची को पास सकता था पर तभी भी उसने ऐसा नहीं किया सुन्ची फेसे उसे मिलने के लिए आई थी पर कीम के साथ फिर वो इन्वाल हो गया उसके हाथ गंदे हो चुके है उसका सोल अब डर्टी हो चुकी है ऐसा उसे लगता था अब वो सुन्ची को डेफिनेटली डिजर्व नहीं करता सुन्ची उसे लाइफ का और एक चांस देखा जाती है उसे एक कैमेरा वा देखा जाती है अकर जॉन डिसाइड करता तो अपना पैशन पर्स्यू कर सकता था तभी भी उसने ऐसा नहीं किया जब कीम के साथ उसकी शादी हो गए अगर उसने फैमिली को इंपोर्नेस दिया होता तो फिर भी उसकी फैमिली कभी तूटती नहीं और जो उसके हालात हो चुके थे वो नहीं हो पाते इसके कॉंट्रास्ट में उसने वाइलन्स का वे चूस किया जब वो मुवे में बरबाद हो चुका था उसका जॉब उसके पास नहीं है उसकी फैमिली उसके पास नहीं है तब सुंची का हास्बन उसे फिर से उसका कैमेरा देता है वो अपने dream को sale कर देता है अपने friends की reunion में हो जाता है उसके friends उसके लिए बहुत protective है फिर से वो वो यादे जी aż सकता है जो उसके लिए beautiful थी उसे life में support करने वाले जो भी सब उसके friends है वो यहाँ मौजूद है John के लिए यह सब care करते है पर ये वो देख नहीं पाता और फिर वो सुसाइड कर लेता है हम जो है अपने आपको हमेशा जज़ कर दे रहते हैं हम बुरे है इसलिए हमें यह नहीं करना है यह सब जो है यह बहुत गलत है लाइफ हमेशा हमें जो भी चांस देती है हमारे साथ जो भी अच्छा होने वाला है इसलिए सीस्टि मॉडमेंट कहा जाता है जो मॉडमेंट है इसलिए हमें पकड लेना चाहिए जकर लेना चाहिए और इसका कोच ब्यूटिफूल बनाना चाहिए लाइफ को देखने का एक अलग तरीका यह मूवी हमें दिखा कर जाती है अगर आपको यह वीडियो पसन आई होगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजे अगर आपको ऐसे बहुत सार एक्स्प्लेशन चाहिए तो प्लीज मेरे चानल को सबस्क्राइब कर दीजे प्लीज नोटिफेशन आईकोन में दबा दीजे यहनी के आपको सब वीडियोज मिलती रहे हम फिर से मिलेंगे और एक मूवी के साथ तब तक के लिए धैंक्यू और अब आपने आपका खैल रखिये